बच्चो इस डिक्टेशन में लग सब दु का जादा प्रयूख होगा, उसी समंदे डिक्टेशन हैं. प्रधान मंत्री ने समवादाता समेलन में बोलते हुई कहा आज देश में जगे-जगे हिंसक, आंदोलन, किसान, आंदोलन, सिक्षक आंदोलन तथा छात्र आंदोलन चल रहे हैं। मैं कुछ समय से सोच रहा हूं कि देश से इन आंदोलनों को हमेशा के लिए केसे समाप्त किया जाए। किन्तु आंदोलन्कारियों द्वारा जगे-जगे हिंसा का माहूल बनाना, जगे-जगे आंदोलन करना इस देश के लिए दुख की बात है…. किस तरह विदेशियों को इस देश से भगाकर हमने एक नई रुस्नी प्राप्त की है इस बात का हमारे देश वासीयों को एसास होना चाहिए पहले हम गुलाम थे अब हमारे देश से गुलामी की कालिमा समाप्थ हो गई है मैं यहाँ इस बात का उलेग करना चौbur की देश में फेल रही हिंसा एवं आंडौलन को समाप्थ किया जाए जगे जगे बेवजय रेलियां वो मसाजिनूस निकाले चाते हैं। वे समाप्त हो। देश में स्वच्चता का माहूल होना चाहिए। कोई भी कानून का उलंगन न करे। तभी देश में एक नई रोशनी लाई जा सकती है। जब हमारे खिलाडी विदेशों में खेल खेलने के लिए जाते हैं तो हमारी बड़ी अभिलासा रहती है कि हमारे खिलाडी कुछ पदक लेकर आएं। हमारे खिलाडी बड़े होसले एवं उल्लास के साथ खेल खेलने के लिए जाते हैं। किन्तु जब वे खाली हात लोडते हैं तो उनका होसला पस्त हो जाता है। किलाडी ओं में खेल भावना के साथ देश के लिए कोछ कर गुजरने की भी चाहा होनी चाहिए। आज देश के सामने मुक्य पहलू यह है कि खेलाडी ओं में किस तरह से खेल भावना पेदा की जाए। ताकि देश खेलों में उपलब्दियां हासिल कर सके।